Good morning student. Puccinia की लाइफ साइकिल के बारे में बात कर रहे थे हम, और उसमें हम जो है यूरोडोस्पोर और टेलिटोस्पोर पढ़ चुके हैं। आज हम Basidiospore stage के बारे में बात करते हैं। Basidiospore stage, basidiospore stage teleutospore के बाद की स्टेज है, और हम जानते हैं कि टेलिटोस्पोर का जर्मिनेशन जो है वो रेस्टिंग स्टेज के बाद, रेस्टिंग स्टेज जैसे ही कंप्लीट हो जाएगी, ये हमने पिछले क्लास में देखा था कि ये टेलिटोस्पोर है और उसमें दो जर्म पोर पाए जाते हैं, और ये जो स्पोर तब तक जो है रेस्टिंग स्टेज में रहेंगे जब तक इनको प्रॉपर ह्यूमिडिटी नहीं मिलेगी और टेम्परेचर कम नहीं होगा, तब तक ये जो है रेस्टिंग स्टेज में बने रहेंगे। और अनुकूल परिस्थितियाँ होने पर ये जर्मिनेट होते हैं, और उसके बाद अंकुरण के समय जो है इसकी दोनों सेल में जो जर्म पोर होते हैं, ये जर्म पोर जैसे ऊपरी सेल में हो गया एक जर्म पोर, यहाँ पर एक नीचे जो है जर्म पोर है, इन दोनों से जो है एक एक जर्म ट्यूब निकलती है और वो जर्म ट्यूब आगे चल करके प्रोमाइसिलियम या एपीबेसिडियम बनाती है इस तरह से।
तो ये डायग्राम टेलिटोस्पोर का है। टेलिटोस्पोर जो है इसके अंदर दो जर्म ट्यूब निकलती है और ये आगे चल कर के प्रोमाइसिलियम और एपीबेसिडियम बनाती है। अब एपीबेसिडियम में जो सिनकैरियन या जो न्यूक्लियस था, डिप्लॉयड न्यूक्लियस, वो यहाँ से जो है ऊपर की ओर एपीबेसिडियम में शिफ्ट हो गया। वहाँ जा कर के इसके अंदर जो है मियोसिस होता है। तो यहाँ जो जो है इसके अंदर मियोसिस हुआ और मियोसिस होने के बाद इसके अंदर जो है चार न्यूक्लियर बन गए। तो अपर सेल में भी एपीबेसिडियम में फोर न्यूक्लियर स्टेज और लोअर सेल के जो एपीबेसिडियम में भी फोर न्यूक्लियर स्टेज बन गई। अब इस चार केंद्र की अवस्था बनने के बाद इस बेसी एपीबेसिडियम जो प्रोमाइसिलियम था अब ये बेसिडी में कन्वर्ट हो जाता है। इसको जो है ये बेसिडियम स्टेज में परफेक्ट स्टेज बेसिडी में कन्वर्ट हो गया। अब इस बेसिडियम में जो चार न्यूक्लियई है उसके बाद इसमें जो है सेप्टा बनते हैं और सेप्टा बनने के बाद ये बेसिडिया जो थी अब ये जो है फोर सेल्ड स्टेज हो गई, चार कोशी की अवस्था हो गई, फोर सेल्ड बेसिडियम। तो इस तरह से जो है दो बेसिडियम्स के अंदर फोर सेल्ड हो गई। जैसे इसके अंदर सेप्टा बने उसके बाद में जो है हर एक सेल से जो है एक एक आउटग्रोथ बनती है। जैसे ये बेसिडिया है तो इसमें एक यहाँ आउटग्रोथ बन गई, दूसरी आउटग्रोथ यहाँ बन गई, इस तरह से, और टिप सेल में जो सबसे ऊपर वाले सेल में उसमें जो है टर्मिनल पार्ट में शीर्ष भाग में इस तरह से एक आउटग्रोथ बनती है, उसको कहते हैं स्टेरिगमेटा या प्रांगुल कहते हैं। अब इस प्रांगुल में जो है ये न्यूक्लियर यहाँ शिफ्ट हो जाता है और उसके बाद में इस तरह से प्रांगुल के शीर्ष भाग पर इस तरह से एक round structure, spore like structure, spore structure जो है Basidiospore का निर्माण होता है। तो इस तरह से एक बेसिडियम से जो है चार Basidiospore का निर्माण हो गया। चूँकि इसमें जो है अलग अलग स्ट्रैंड के जो है, आ, जो है न्यूक्लियई थे और इस वजह से जो स्पोर बनेंगे वो जो है दो मेल स्ट्रैंड के रूप में काम करेंगे, दो फीमेल स्ट्रैंड के रूप में जो है जो है हमें नज़र आते हैं। तो इस तरह से अलग अलग स्ट्रैंड के जो है चार न्यूक्लियई बन गए, दो मेल और दो फीमेल स्ट्रैंड के बेसिडियो। अब Basidiospore की बात करें तो Basidiospore एक बहुत ही माइन्यूट स्ट्रक्चर है और ये जो है यूनिसेलुलर है और यूनिन्यूक्लिएट। क्या कंडीशन इसकी? यूनिसेलुलर, यूनिन्यूक्लिएट हैप्लॉइड। ये जो है इस तरह का होता है, माइक्रोस्कोपिक, यूनिसेलुलर, यूनिन्यूक्लिएट और हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है। और ये जो है एयर डिस्पर्स्ड होते हैं, वायु जो वायु द्वारा प्रकीर्णित होते हैं और इसमें जो है अपने प्राइमरी होस्ट में अटैक करने की या इन्फेक्शन करने की जो है कैपेसिटी नहीं होती है। और ये जो है अपनी लाइफ साइकिल को आगे जो है कंटिन्यू तभी कर पाएंगे जब इसको Basidiospore को अपना जो है अल्टरनेटिव होस्ट बारबेस की लीफ जो है वो मिलेगी, तभी जो है अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट कर पाएंगे। अदरवाइज जो है यहीं पर ये जो है नष्ट हो जाएंगे और अपने जो है ये लाइफ साइकिल को यहीं पर स्टॉप कर देंगे, जो है ये स्पोर नष्ट हो जाएंगे। तो इस तरह से जो है ये Basidiospore stage कंप्लीट होती है। Thank you.